हाय दोस्तों, पुनः स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। यदि आपका account Union Bank of India के साथ है, चाहे वो सेविंग अकाउंट हो, जनधन खाता हो, करंट अकाउंट हो, पेंशन अकाउंट हो या सैलरी अकाउंट हो, तो यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम लोग यह जानेंगे कि Union Bank of India ने जो अपना नया मोबाइल एप्लीकेशन जिसे Vyom V Y O M के नाम से जाना जाता है को रजिस्टर कैसे करेंगे। दोस्तों, Vyom एप्लीकेशन को रजिस्टर करने के लिए आपका मोबाइल नंबर आपके अकाउंट से लिंक होना चाहिए। आप जिस भी मोबाइल में Vyom app को इंस्टॉल करेंगे उसमें आपका सिम इंस्टॉल होना चाहिए एवं एसएमएस फैसिलिटीज़ Activate होना चाहिए। Vyom app को हम लोग तीन तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। फर्स्ट, आपके पास एक्टिव एटीएम कार्ड होना चाहिए। सेकंड, आपके पास नेट बैंकिंग फैसिलिटीज़ होना चाहिए। यदि आपके पास दोनों भी नहीं है तो आपके पास ब्रांच से जनरेटेड टोकन होना चाहिए। इन तीनों में से किसी भी फैसिलिटीज़ का यूज़ करके आप Vyom app को रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एटीएम कार्ड के हेल्प से Vyom app का रजिस्ट्रेशन करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल पर हम Union Bank of India एवं बैंकों से संबंधित छोटी छोटी वीडियो लाते रहते हैं।
दोस्तों, यदि आप एक एंड्रॉयड मोबाइल का यूज करते हैं तो आपको अपने प्ले स्टोर से Union Bank of India के mobile banking app union Vyom को डाउनलोड कर लेना है। लेकिन यदि आप एक आईओएस मोबाइल सिस्टम का यूज करते हैं तो आपको अपने स्टोर से Union Bank of India के mobile banking app union Vyom को डाउनलोड करना है। आपको किसी दूसरे लिंक से ऐप को डाउनलोड नहीं करना है। चलिए प्ले स्टोर से हम Union Bank of India के mobile banking app union Vyom को डाउनलोड करते हैं। ओके, यहाँ पे हम Union Vyom टाइप कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों इंस्टॉल करने का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से हम ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। हमारा ऐप डाउनलोड हो चुका है, अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। चलिए ओपन पे क्लिक करते हैं। दोस्तों हमारा ऐप ओपन हो चुका है, इसको अलाउ कर देंगे। ओके, यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, आप अपनी सुविधा के अनुसार कोई भी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज इंग्लिश को ही रखते हैं एवं आगे प्रोसीड करते हैं। चलिए प्रोसीड पर क्लिक करते हैं। दोस्तों डाउन साइड में टर्म एंड कंडीशन सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, इसको क्लिक करेंगे। ओके, Activate पे क्लिक करेंगे। ओके, अलाउ कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग और भीम यूपीआई का भी ऑप्शन आ रहा है, हमको दोनों ऑप्शन सेलेक्ट करके नेक्स्ट प्रोसीड पे क्लिक करना है। ओके, प्रोसीड पे क्लिक करते हैं।
दोस्तों यहाँ पे मैसेज आ रहा है कि आप भीम यूपीआई को भी ऐड करना चाहते हैं, आपको ओके पे क्लिक करना है। गाइज हम लोग रीसेट ट्रांजैक्शन पिन के ऑप्शन पे आ चुके हैं। ट्रांजैक्शन पिन को हम लोग तीन तरीके से रीसेट कर सकते हैं। First, I have debit card, यदि आपके पास डेबिट कार्ड है तो। सेकंड, यदि आप इंटरनेट बैंकिंग का यूज करते हैं। तीसरा, यदि आपके पास ब्रांच से जनरेट किया हुआ टोकन है तो। यहाँ पे हम लोग डेबिट कार्ड के हेल्प से अपने ट्रांजैक्शन पिन को रीसेट करेंगे। चलिए डेबिट कार्ड का डिटेल इंटर करते हैं। Union Bank of India का डेबिट कार्ड 16 डिजिट का होता है। हम पूरा डेबिट कार्ड इंटर करेंगे। यहाँ पे हम अपना डेबिट कार्ड इंटर कर दिया। नीचे एक्सपायरी डेट इंटर करेंगे। एक्सपायरी डेट में आपको मंथ और ईयर इंटर करना है। ओके, इंटर करते हैं। 12/25। अपना एटीएम पिन इंटर करना है, इंटर करते हैं। दोस्तों आपका जो भी एटीएम पिन है आपको उसको इंटर करना है। यहाँ पे हम by default ATM pin enter कर रहे हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे इंटर करना है। यहाँ पे जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा उसका आंसर आपको दे देना है। सपोज यहाँ पे बिगेस्ट वैल्यू पूछ रहा है, इसमें से जो भी बिगेस्ट वैल्यू हो उसको हमें इंटर करके नेक्स्ट पे जाना है। यहाँ पे हम 82 जो बिगेस्ट है उसको इंटर करके नेक्स्ट पे चलते हैं। आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऐप यह जानना चाहता है कि आप एक आदमी हैं या रोबोट। चलिए सबमिट पे क्लिक करते हैं। हम लोग नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको जो भी लॉगिन पिन क्रिएट करना हो वो पिन आपको इंटर करना है दो बार। फर्स्ट लॉगिन पिन इंटर करना है, सेकंड उस लॉगिन पिन को कंफर्म करना है। यहाँ पे हम बाय डिफ़ॉल्ट 1234 इंटर कर रहे हैं। आपको लॉगिन पिन अपनी सुविधा के अनुसार रखना है एवं टाइम टू टाइम चेंज करना है। ओके, सबमिट पे क्लिक करेंगे। सक्सेस। दोस्तों आपने सक्सेसफुली अपना लॉगिन पिन क्रिएट कर लिया है। आपके मोबाइल पे ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को आपको आगे इंटर करना रहेगा। प्रोसीड पे क्लिक करके नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो ओके, यहाँ पे आपको अपना ओटीपी डाल देना है जो आपको एसएमएस के थ्रू रिसीव हुआ है। यहाँ पे हम ओटीपी इंटर कर देते हैं 3053। ओके, यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन पिन इंटर करना है। आप जो भी ट्रांजैक्शन पिन बनाना चाहते हैं उसको इंटर करेंगे एवं नेक्स्ट में सेम पिन इंटर करके कंफर्म करेंगे, वो आपका ट्रांजैक्शन पिन होगा। आपको अपना लॉगिन पिन एवं ट्रांजैक्शन पिन किसी के साथ भी शेयर नहीं करना है एवं टाइम टू टाइम इसको चेंज करते रहना है। ओके, अब हम यहाँ पे ट्रांजैक्शन पिन इंटर करते हैं।
ओके, सबमिट पे क्लिक करते हैं। ओके, सक्सेसफुली आपका ट्रांजैक्शन पिन क्रिएट हो चुका है। हम आगे प्रोसीड करते हैं। दोस्तों, हमारा Vyom app रजिस्टर्ड हो चुका है। यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। नेक्स्ट पे आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, भीम यूपीआई यूज कर सकते हैं, आप gold loan calculator, scan Q R, M passbook आदि ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। हम लॉगिन पे क्लिक करके Union Bank of India के मोबाइल बैंकिंग ऐप Vyom के अंदर जाते हैं, हम उसके ऑप्शन को चेक करते हैं। चलिए एंटर करते हैं। यहाँ पे आपको अपना लॉगिन पिन इंटर कर देना है। ओके, यहाँ पे हम अपना लॉगिन पिन इंटर करते हैं। फर्स्ट टाइम लॉगिन करने पर आपको थीम सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा। हम लोग अपनी सुविधा के अनुसार, अपनी पसंद के अनुसार कोई भी थीम रख सकते हैं। हम बाय डिफ़ॉल्ट फर्स्ट थीम को ही रखते हैं, जो हम अप्लाई पे क्लिक करते हैं। दोस्तों, यहाँ ऊपर आपका नाम लिखा हुआ आ जाएगा। आप यहाँ से अपना फ़ोटो भी लगा सकते हैं। आपके जितने भी सेविंग अकाउंट है वो आपको शो करेंगे, आपका डिपॉजिट शो करेगा, आपने कोई लोन ले रखा तो आपको बारहवीं में शो करेगा। नीचे send money, Bhim UPI, bill pay, open FD, open LAD, loan against deposit. आपने कोई एफडी ले रखा है तो उस पर लोन लेना चाहते हैं तो इस ऑप्शन से आप ले सकते हैं। नेक्स्ट आपका यम पासबुक, आपका पासबुक का डिटेल इस पर मिल जाएगा। दोस्तों, नीचे आप फंड ट्रांसफ़र, किसी भी तरह का रिचार्ज, यदि आप किसी बेनिफिशियरी या पेई को ऐड करना चाहते हैं फ्यूचर में फंड ट्रांसफ़र करने के लिए तो इस ऑप्शन ऐसे ऐड कर सकते हैं। आप भीम यूपीआई का यूज यहाँ से कर सकते हैं। यदि आप किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप बैंक में एफडी वगैरह, डिपॉजिट वगैरह कर सकते हैं। नीचे आपको गवर्नमेंट स्कीम में जितने भी आते हैं, पीपीएफ, सुकन्या या अदर गवर्नमेंट स्कीम में, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप Mutual Fund का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से आप Mutual Fund में अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी तरह का इंश्योरेंस लेना चाहते हैं, जैसे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, यदि कोई और इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो इस ऑप्शन से आप ले सकते हैं। दोस्तों, यहाँ नीचे कई सारे लोन के ऑप्शन आ रहे हैं। आप किसी भी तरह के लोन पर इस ऐप के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं एवं आपका एप्लीकेशन सीधा उस ब्रांच में चला जाएगा जहाँ पे आपका अकाउंट है। नीचे कई सारी सर्विसेज आ रही हैं, आप किसी भी सर्विस का यूज कर सकते हैं। बाकी इस ऐप का यूज करते हुए आप कई सारी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं।
दोस्तों, इस वीडियो से संबंधित या Union Bank of India से संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो तो कृपया नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा। कृपया वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस चैनल पर हम आपके लिए इसी तरह छोटी छोटी फाइनेंशियल वीडियो लाते रहते हैं। आपसे शीघ्र ही मुलाकात होगी एक नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।